नमस्कार साथियों, Emitra YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो हम rajasthan police Kennel boy की भर्ती में पूछे जाने वाले इंटरव्यू के दोस्तों अगले पार्ट के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इस पार्ट में हम आपको कैनल डॉग की सभी प्रजातियों के दोस्तों चित्र के साथ आपको बताएंगे। तो चलिए साथियों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यदि आपने दोस्तों इसके और पार्ट नहीं देखे तो हमारे YouTube channel पर इसकी अलग से प्लेलिस्ट बन रही है, rajasthan police Kennel boy भर्ती के इंटरव्यू प्रश्न, इस नाम से दोस्तों प्लेलिस्ट बनी हुई है। उनमें दोस्तों सभी पार्टों को आपको देखना होगा, तभी दोस्तों आपके ये पार्ट समझ में आएंगे, तभी दोस्तों आपका इंटरव्यू क्वालिफाई हो पाएगा। तो चलिए साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हमारे YouTube channel पर इस प्रकार की जानकारी बिल्कुल सटीकता के साथ आपको सबसे पहले देखने को मिलती है। तो चलिए साथियों, पहले क्वेश्चन की ओर चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कैनल डॉग के कितने प्रकार के होते हैं? कैनल डॉग कितने प्रकार के होते हैं? तो कैनल डॉग के साथ ही प्रजातियों के बारे में यहाँ चर्चा की गई है। तो साथ ही हम आपको बता देना चाहते हैं कैनल डॉग के निम्न प्रकार हैं। यहाँ पर साथियों जो एक तो आपके जर्मन शेफर्ड हो जाता है, एक आपके साथ ही बुलडॉग, और इसके बाद दोस्तों रेट्रीवर, इससे दोस्तों लेब्राडोर भी कहा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों कैनल डॉग के कितने प्रकार होते हैं, तो दोस्तों इन पर यहाँ पर आपको हम सभी कैनल डॉग की प्रजातियों के बारे में चित्र सहित बताएंगे। तो दोस्तों तीन प्रकार तो ये होगा जर्मन शेफर्ड, बुलडॉग, रेट्रीवर। इसे दो इसे ही साथियों आपके रेट्रीवर को ही लेब्राडोर कहा जाता है। तो दोस्तों ज़्यादातर पुलिस विभाग के अंदर जर्मन शेफर्ड और साथियों आपके लेब्राडोर कैनल डॉग का प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसमें और कौन सी कौन सी प्रजातियां हैं साथियों। तो यहाँ पर साथियों दी गई है और ये प्रजाति है, एक आपके होता है साथियों गोल्डन रिट्रीवर, ये खतरनाक कुत्ते होते हैं साथियों। एक हो गया आपका golden retriever, French bulldog, Siberian husky. तो दोस्तों ये तीन प्रजाति ये हो गई, गोल्डन रिट्रीवर, फ्रेंच बुलडॉग और दोस्तों ये कि यहाँ पर ये हो गई साइक हस्की। तो दोस्तों तीन प्रजाति ये हो गई, तीन पहले बता दिए। इसके बाद दोस्तों अगली चर्चा करते हैं और कौन कौन सी प्रजातियां हैं। तो नेक्स्ट है साथियों, इसमें नेक्स्ट दी हुई हैं, तो दो प्रजाति ये दी हुई है कैनल डॉग की, यहाँ पर साथियों दी गए हैं। एक तो होता है पूडल और इसके बाद दोस्तों अलास्कन मलामुट। तो दोस्तों दो प्रजाति ये हो गई साथियों आपके, एक तो हो गई पूडल और एक हो गई दोस्तों अलास्कन मलामुट। तो दोस्तों ये प्रजाति आपके कैनल डॉग की है। दोस्तों एक बार दोबारा से हम आपको बता देना चाहते हैं कौन कौन सी प्रजाति है। तो साथ ही आपको इनकी पूरी प्रजातियों के बारे में ध्यान नहीं रखना है, कुछ प्रजातियों के साथ ही आपको ध्यान रख लेना है जिनका दोस्तों ज़्यादातर प्रयोग पुलिस विभाग के अंतर्गत आईबी के रूप में किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लेना है कैनल डॉग के कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों आपको एक तो इसको ध्यान रख लेना है जर्मन शेफर्ड को, एक दोस्तों आपको रेट्रीवर को ध्यान रख लेना है। तो दो तो आपको दोस्तों इनमें से ध्यान रख लेना है। इसके बाद साथियों वैसे प्रजातियों के तो दोस्तों आपको सभी को ध्यान रखने, यदि ध्यान रह जाते हैं तो आपको। उसके बाद दोस्तों आपको एक गोल्डन रिट्रीवर का दोस्तों ध्यान रख लेना है। तो दोस्तों आपको इनका ही ध्यान रखना है। मुख्य रूप से दोस्तों यही पुलिस विभाग के अंतर्गत काम आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो साथियों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कैनल डॉग के बिस्कुट का नाम बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कैनल डॉग के बिस्कुट का नाम क्या होता है? तो कैनल डॉग के बिस्कुट का नाम क्या होता है? Dog chicken biscuits. Dog chicken biscuits क्या होती है साथियों? एक तरह से जब ज़्यादा मात्रा में साथियों कैनल डॉग चिकन का खा जाते हैं तो दोस्तों जब ज़्यादा मात्रा में कैनल डॉग चिकन को खा जाते हैं तो दोस्तों उनके पचाने के लिए डॉग चिकन बिस्कुट आती है, जिसका दोस्तों सर्वाधिक मात्रा में पुलिस विभाग में उपयोग किया जाता है। डॉग के चिकन को पचाने के लिए साथियों इसका उपयोग किया जाता है। तो इस बिस्किट का नाम है dog chicken biscuit. Next question की साथियों चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कैनल कुत्ते के कितने दांत होते हैं? साथियों यहाँ पर पूछा गया कैनल कुत्ते के कितने दांत होते हैं। तो कैनल डॉग के साथियों कितने दांत होते हैं? दोस्तों इस सामान्य तौर पर आपसे पूछा जा सकता है। तो कैनल डॉग के साथियों कितने दांत होते हैं? लगभग आपके बयालीस दांत होते हैं। कैनल, एक कैनल डॉग के लगभग बयालीस दांत होते हैं। एक कैनल डॉग के लगभग बयालीस दांत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, कैनल डॉग कौन कौन से रंग नहीं दिखाई देते हैं? तो कैनल डॉग को साथियों कौन कौन से रंग नहीं दिखाई देते हैं? कैनल डॉग को कौन कौन से रंग दिखाई नहीं देते हैं? तो साथियों कैनल डॉग को कौन कौन से रंग दिखाई नहीं देते? लाल, एक तो आपके लाल हुआ, एक आपके नारंगी हुआ और एक दोस्तों आपके हरा। ये तीन रंग साथियों कैनल डॉग को दिखाई नहीं पड़ते हैं। कैनल डॉग को कौन कौन से रंग दिखाई नहीं पड़ते हैं? लाल, नारंगी और हरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है साथियों, कैनल डॉग कौन कौन से रंगों में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता है? तो यहाँ पर ये अलग क्वेश्चन है साथियों, वो आपका अलग क्वेश्चन है। उसमें तो दोस्तों पूछा गया कि कैनल डॉग कौन कौन से रंग नहीं देख पाते हैं। अब साथियों ये क्वेश्चन है आपके, कैनल डॉग कौन कौन से रंगों में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों उनके ये पहचान में नहीं आता ये कौन सा रंग है और ये कौन सा रंग है। तो दोस्तों वे दो रंग हैं, पीला और नीला रंग। तो पीला और नीला रंग साथियों दोनों में कैनल डॉग आपके अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता कि ये पीला है कि ये नीला है। तो ये दो रंग है साथियों जो कि वैज्ञानिक दृष्टि से बताए गए हैं। कैनल डॉग कौन कौन से रंगों में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पीला और नीला रंग में साथियों कैनल डॉग अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया?
तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है साथियों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर जर्मन कुत्ते का क्या नाम होता है? तो जर्मन कुत्ते को और किस नाम से साथियों जाना जाता है? जर्मन कुत्ते को और किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान पुलिस के अंदर ज़्यादातर मात्रा में इसी का उपयोग होता है। जर्मन कुत्ते का क्या नाम होता है? तो जर्मन कुत्ते का और क्या नाम होता है? जर्मन शेपर्ड। जर्मन शेपर्ड कुत्तों की एक बड़ी नस्ल है, जैसे कि अल्सतियन के नाम से भी जाना जाता है और इसका जन्म लग जर्मनी में हुआ। तो जन्म की बात करें दोस्तों जर्मन शेपर्ड का, तो जर्मनी में हुआ और दोस्तों इसे अल्सतियन के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों इसका दूसरा नाम है अल्सतियन। तो जर्मन कुत्ते का दोस्तों दूसरा नाम है अल्सतियन। और इसके जन्म की बात करें साथियों, आपसे जन्म के बारे में पूछ ले वहाँ पर कि कैनल यहाँ पर पूछ ले साथियों आपसे, जर्मन कुत्ते का जन्म किस स्थान से माना जाता है? तो दोस्तों आपको बता देना होगा जर्मनी से साथियों इनका जन्म हुआ था जर्मन शेपर्ड का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सबसे बुद्धिमानी कुत्ता कौन सा होता है? तो दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सबसे बुद्धिमानी कुत्ता कौन सा होता है? तो साथियों सबसे बुद्धिमानी कुत्ता कौन सा होता है? तो सबसे बुद्धिमानी कुत्ते की बात करें बॉर्डर कोली। बॉर्डर कोली को घरेलू कुत्तों की सबसे बुद्धिमानी नस्ल माना जाता है। तो दोस्तों एक बॉर्डर कुत्तों की एक प्रजाति होती है जिसको साथियों आपके सबसे बुद्धिमानी नस्ल माना जाता है। कुत्तों की सबसे बुद्धिमानी नस्ल साथियों कौन सी है? बॉर्डर कोली। तो बॉर्डर कोली साथियों कुत्तों की सबसे बुद्धिमानी नस्ल है जिसको दोस्तों आपके घरों में पाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है पहला भारतीय कुत्ता कौन सा था? तो पहला भारतीय कैनल डॉग कौन सा था साथियों? पहला भारतीय कुत्ता कौन सा था? भारत के अंदर साथियों पहला कुत्ता कौन सा आया? तो उसका नाम है साथियों परी आहा। तो परी आहा साथियों आपके पहला भारतीय कुत्ता था जो कि दोस्तों भारत में इसका जन्म माना जाता है। पहला भारतीय कुत्ता कौन सा था? परी आहार। तो दोस्तों इसका संबंध आपके, तो दोस्तों आपके ये जनरल नॉलेज में भी आपके बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि दोस्तों परी आह कुत्ते का ये साथियों आपके प्रमाण कहाँ पर मिले? मोहनजोदड़ो में। तो मोहनजोदड़ो में साथियों परी आह कुत्ते के साथियों प्रमाण मिले। इसी आधार पर साथियों पहला भारतीय कुत्ते की संज्ञा इसे ही दी गई है। परी आह कुत्ते को ही साथियों पहला भारतीय कुत्ता की संज्ञा दी गई है, क्योंकि इसका संबंध मोहनजोदड़ो से था। तो मोहनजोदड़ो सभ्यता से साथियों इसका संबंध था, इसलिए इसे पहला भारतीय कुत्ता की संज्ञा दी गई है। तो आपको दोस्तों ये जनरल नॉलेज में भी अच्छा काम आता है ये क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है साथियों, कुत्तों की सात श्रेणियाँ कौन कौन सी होती हैं? तो कुत्तों की सात श्रेणियाँ आपको बतानी होंगी। कुत्तों की सात श्रेणियाँ कौन कौन सी होती है, कैनल डॉग की सात श्रेणियाँ कौन कौन सी होती हैं? तो दोस्तों आपको यदि आपको सात श्रेणियाँ ध्यान नहीं रहते, आपको इसमें से दो या तीन तो आपको ध्यान रखनी ही होंगी। कुत्तों की सात श्रेणियाँ कौन कौन सी होती हैं? Sporting, hound, barking, terrier, toy, non sporting, herring. तो दोस्तों ये सात श्रेणियाँ होती हैं कुत्तों की, sporting, hound, barking, terrier, toy, non sporting, herding. तो दोस्तों ये कुत्तों की सात श्रेणियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है यहाँ पर? तो यहाँ पर दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही प्रश्न थे। और दोस्तों हम आपको बता देना चाहते हैं, आपके एक तो आपके एसएससी जीडी के साथियों एडमिट कार्ड आ गए हैं। तो सबसे बड़ी खबर एक है आपको ये है, आपके एसएससी जीडी के साथियों आपके एडमिट कार्ड आ गए हैं। तो एसएससी जीडी का आपको साथियों अपना एडमिट कार्ड देख लेना होगा, उसके एडमिट कार्ड डल चुके हैं और उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो भी बना दिया आपको किस प्रकार से एसएससी जीडी का एडमिट कार्ड देखना है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आपके रेलवे ग्रुप डी की दो एग्जाम हुई थी दोस्तों, उसके मार्क्स जारी कर दिए हैं, कितना आपका स्कोर कार्ड हुआ है आपके वो भी दोस्तों जारी कर दिए हैं। इसी के बाद दोस्तों बात करते हैं एक आपके रेलवे ग्रुप डी के अंदर साथियों जिन भी भाइयों का सिलेक्शन हुआ है तो दोस्तों उनका फिजिकल की डेट भी साथियों जारी कर दी है। तो इन सभी का वीडियो साथियों हमने पहले ही बना दिया, आपको वो देख लेना है। यदि दोस्तों किसी भाई का हो तो वो उस वीडियो को आपको शेयर कर देना, जिससे वे भाई अपना फिजिकल देख पाएँ कि किस तारीख को आपका फिजिकल है। और एसएससी जीडी का भी दोस्तों एग्जाम को भी देख लेंगे किस तारीख को एसएससी जीडी का उनका एग्जाम है। तो दोस्तों इस प्रकार से सभी जानकारी को आपको शेयर कर देना है, जिस भी भाई का होगा तो दोस्तों वो देख लेगा। तो साथियों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दोस्तों प्रेस जरूर करना, जिससे आने वाला प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुंचे। तो साथियों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अपडेट के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।